किस जिंदगी जी रहे हैं बड़ी बेबसी के साथ अरे हम किसी के साथ तो दिल किसी के साथ दिल तूटने पर भी इतना दुख नहीं होता जितना कप का हैंडल तूट जाये तो होता भाबी की बहिन से प्यार करने का मजा ही अलग है अरे भाब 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 भाब, भाब भाब, भाब भाब, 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 भा मर्द तो मर्दी होता है न ये music बजएगा इसमे? तो भी मर्द है, मानता नहीं है तो 비 ! ये मर्द तो मर्द होता है एक बैचारे की भीवी चल बसी एक खुशी का music बजा है यह के शरबनी किरेंवनाफे तो जब चल बसी, तो पडोसन आई, और आके कहने लगी, आपकी पतनी, मेरी बहुत अच्छी सहली थी, बहुत दजदी की सहली थी, क्या उसकी कोई आखरी निशानी मिल सकती है, भरी आखों से, उसने अपना सर उठाया, पडोसन कहा, मुझसे काम चलेगा है क्या? मर्द तो मर्द होता है ना पिचारा, क्या करें? जैसे एक पत्नी ने अपने पती को कहा, मुझे भी ना, शादी के बाद तो तुम मुझे ना, जब तुरंट जो शादी होई थी नए-ने, तो मुझे क्या बलालते मेरी रबड़ी, मेरी रसमलाई, मेरी रसगुले, अब क्यों नहीं कहते हैं? अब बोले, दूद की मिठाई कितने दिन ताजा रहती हैं? अच्छा दूद से मुझे याद आया, वह यूँ, एक की बीवी माय के चली गई. अब बजा खुशी का मिठेक, लेकिन बिचारा दुखी हो गया, तू क्या नाचरा इस बात पर? बीवी किसी और की माय के गई है, खुशी तुझे हो ली है? अब बीवी, माय के चली गई? और चली गई तो अब बिचारा को चाय की जरूद पड़ी, दूद से आद आगया मुझे अच्छाना. अब जब चाय की जरूद पड़ी, अब बिचारा मर्द कभी किचन में तो जाता नही है, अब चाय कैसे बना है? तो अपने अलग-अलग दोस्तों को फोन किया, राय लेने के लिए, और कहा, हलो, रमेश, यार चाय बनानी है, अब बीवाय के कई भी है, चाय मैंने कुकर पर चड़ा दी है, कितनी सीटी लूँ? तो रमेश उसका भी बाप था, अरे बोले, जब कुकर में एक सीटी लगी भी है, तो और सीटी लगाने की क्या जूरत है, तो उसे समझ में नहीं आए, उसे दूसरे दोस्त को फोन किया, सुरेश, चाय बनानी है, कुकर पर चला दी है, तो कितनी सीटी लगा हूँ? अरे ब बोले, बीबी माय के गई भी है, तो बता कितनी सीटी लगा हूँ, अरे बोले, बोले, बालकाने में जाओ, और सीटी बजा पड़ोसर खुच चाय देखे जाएगी, लेकिन सबसे आखिर तो कमाल था, देवेंदर को फोन किया, बोले, देवेंदर, बीबी माय के गई भी है चाय के लिए कोकल सबाद किया है, कितनी सीटी लगा हूँ, अरे बागल बोले, बीबी माय के जाते हैं, आद भी चाय देखे दारू भी दारू, खुशी का मोचा है, तो इवे भाग खुशी का मोचा है, इन चालों का परिचे मैं कराओं उसके पहले, हमारे बड़ी खुश इस कदर बसावा है, कि साला पती याद नहीं आता, लेकिन वही याद आता है, वो गौत है, जब मैं चेहरा दिखाओंगा, तब आपको समझ में आ जाएगा, लेकिन उसके पहले, मैं ये बता देना चाहता हूँ, ये कास्ट है, जो ना शुआ राय शेमार उमंग पे, क्यो क्योंकि तुम ही हो, क्योंकि तुम ही हो, क्योंकि तुम ही हो, कि ये तीन कलाकार हमारे साथ है, हम उन्हें इस मंच पर बुलाएंगे, वो आज हमारी इस महविल में शिर्कत करेंगे, हमारे साथ होंगे, उनका विताओंपे, नकेवल तालियां बजाएंगे, लेकिन आनन भ पर क्या काव्या के कश्टी का कोई और है किनारा क्योंकि तू ही हाँ क्योंकि तू ही हाँ अपने काम के प्रती जो पहवना है जुनून की जो पैशा नहीं कोई इंतजार कर रहे हम तो खुद ही चले जाते हैं यह है अर्च नावर यह है प्रियंका धफ्ले जोड़ा चारियों के साथ यहां बात कैसा मैसूस कर रहे है प्रियंका यहां के बहुत अच्छा बहुत अच्छा इंग्रेज यादी यादी अंग्रेज यादी हिंदी अटिज शेर ओशाहरी करेंगे अपका तो हाथ कोई नहीं पकड़ सकता आप पकड़ लीजिए प्रियंक प्रियंक धफ्लेग का कहते हैं हर्श सर एक्टिंग रहा हूं 13 सालों से क्या बात है हमारे एक्स्पिरियंस में तो क्या कहें? लेकिन आप दोनों बड़े फ्रेश, बहुत अच्छे लग रहे हैं और यह जोडी बड़ी कमाल की लग रहे हैं और जो प्रोमो हम ने देखा वो बड़ा कमाल काता था I am sure that you are going to create a magic on the screen, right? स्वागत करें हम भर्ष और प्रियंगा का इस शो में और आए बड़ाब में उन्हें जो इस शो में ना थे वर महत्मूँ किरदार अदा कर रहे हैं लेकिन हिंदी टेलिविजन में कुछ किरदार ऐसे हुए जो आपके जहन पे छप गए और उन्हें कोई मिटा भी नहीं सकता क्योंकि वो इमोशन की तरह साथ हमारे चुड़ गए यादों में कुछ ऐसे लोग हैं हिंदी टेलिविजन का इतियास जब भी लिखा जाएगा उनके करदार के बिना वो पूरा नहीं हो सकता मुझे याद है वो दिन जब आते थे और उनके करदार की मित्यू दिखा दी गई मैं यकीन से कहता हूँ मेरे ख्याल से वो बाइस साल पहले का समय था और उस जमाने में जब उनके करदार के मित्यू दिखाई गई लोगों ने अपने पतियों को खाना नहीं दिया मतलब बीवियों ने का घाना नहीं बढ़ेगा वो चला किया तुम्हें काने की पढ़ी है मतलब रोटी कानी है तुम्हें शरंग नहीं आ रही तुम्हें जिसने हर घर में इतना प्यार पाया महबबते बाई और आज वो हमारे साथ है अमर उपाते है जोड़ा सालियों के साथ क्या पाते हैं क्या पाते है अमर बढ़ेगा बहुत बहुत अन्यवाद स्वागत अमर आपको शुक्रिया अच्छा मुझे एक बाद बताओ क्या खाते हो तुम हमारी उम्हर बढ़ती ही नहीं तुम्हारी बस जो आप खाते हैं सार आपका भी बढ़ी आल है अमर आपका बहुत बढ़ स्वागत है और आज क्या एक्स्पेक्टिशन है आपकी शोने सार एक बहुत ही अलग फ्रेश एटेम्ट है हमारा यह एक अलग लव स्टोरी है जो एक हमारे देश के छोटे दे शेर से बिलॉंग करती है जिसके बड़े बड़े सपने है और खुशिया इखुशिया जिंदगी में है वेरी बबली लाइवली कभी दुख देखा नहीं है जिंदगी में और क्या होता पता नहीं है दुख क्या होता है पता ही नहीं इतनी खुशी से भरी ये जिंदगी है जब सपने पूरे होते तब जिंदगी ये ट्विस्ट लेती है हमारी शुब कामना है आपके साथ है इश्वर से ही प्रातना है कि ये शोग दोपर हिट हो आइए हमारे साथ और कहिए भाभाभवा वेलकल इश्वर करते हैं आमर उपाध्याए प्रियंका धवले और हर्श नागर का जो आज हमारे साथ हैं और आप हमारे न महमानों को सुनेंगी ये चारों बैठे वें, कुछ तो ऐसे बैठे वें, जैसे कोई शोग सवा में आयो हूँ ये जब तीनों बात कर रहे थे, तो मेरी निगा इस पर पढ़ रही थी ये ऐसे देख रहा था कि हो क्या रहा है आप इसका एक्प्रेशन पकड़िये गा ये कई सेकेंड तक हिला ही नहीं है, ऐसे हिला मुस्कुरा दे मेरी जान, हस्ते एक बार वाई है दिलते हैं इसे, मैं जिसके बारे मैं बात कर रहा हूँ, उसके आगे चलते हैं ये लक्षवन नेपाली है, जो भुपाल के पास एक जग है साची साची बड़ा प्रसिद जो है, शहर एक खस्वा है, बड़ा प्राचीन है और बड़ा इतिहासिक है, वहां से लक्षवन नेपाली आते हैं और हास्चिक अद्भुत कवी है, इनके लिए हम जोरदार तालियां पर आते है इदर देवेंदर वेश्णवे, इनके पास भी अपना खास अंदाज है और ये राजस्तान में क्या? यार आज मेरे कोई बात ही पूरी नहीं होने दे रहा है? मैं ना बनूँ इसके पहले ये दोनों आगे? इनका परिश्णवे उसके पहले ये फड़ा होने लगेर बात तो पूरी होने तो यार तो ये देवेंदर वेश्णव है, ये रासांचा आए हैं और अंता में रहते हैं ज़रा जबरतार इनके लिए तालियां बजाईए इनके पाल जो बैठी है प्रियंका मिश्रा है बड़ी परिश्ट्रिमी है और बहुत कमाल करती है ये भी खड़ी हो गई पर ये जुनून मुझे बड़ा अच्छा लगता है ये जुनून है प्रियंका प्रियंका ये जुनूर ने मुझ बहुत अच्छा लगता है और प्रियंका ने जैनुइनली मैं तो कोई हिंदी शब्द नहीं मिल रहा है यसलिए मैं जैनुइनली कह देता हूँ इस शो में आने के लिए बड़े बड़ी महनत की है और बड़े परिश्रम के पास पोचें बहुत छोटे से गाउं में रहती है मद्यपिद्शी में कटनी जो जिला है उसमें विजे रागवगर एक जगे है वहां रहती है प्रियंका और वहां से आई हैं और बहुत खुबसूरत लिखती है और सबसे बड़ी बात ये एक बड़ी परिश्रमी है और जब कोई व्यत्ती परिश्रम करता है तो उसे उसे फल मिलना चाहिए प्रियंका जब आई तो इसकी आखों में आसु थे और मैं जानता हूं अभी भी इसकी पल के गीली है इसलिए गीली है क्योंकि वो अपना सपना पूरा होते वे देख रही है और सपने ज़रूर पूरे होते है प्रियंका देखने वाला चाहिए प्रियंका कुछा रचा रहा है और ये मारूति नंदन है मारूति नंदन बारा में रहते हैं सीसवाली में सीसवाली एक गाव है जहां पर है तू ऐसे कि घुर की क्यों देख रहा है इसको मारूति देंदन सीसवाली में रहते हैं अब एक छोड़ी जी घटना बता रहा चाता हूँ यह तीन रोज पहले की घटना मैं धौलपूर राजस्तान में एक शोग कर रहा था हजारों लोगों की भीड़ थी कई बार ज़रूरी नहीं है कि जो कवी बात कहे वो आरम से लोगों तक पहुच भी जाया मारूति जो कविता पढ़ रहे थे वो लोगों तक शायद उस अंदाज से नहीं पहुची जैसी पहुचनी चाहिए थी और लोगों ने शायद ऐसा जताया को वो इन्हें नहीं सुनना चाहते ऐसा महसूस करा है यह तीन दिन पहले की घटना है तो मारूति जब पढ़के बैठे मैंने इनके चेहरे पे एक निराशा का हलका सा भाव देखा और मुझे ठीक नहीं लगा मुझे लगा कि व्यक्ति को कुछ भी होना चाहिए निराश नहीं होना चाहिए तो मैंने माईक पे खड़े होके एक घोशना की कि मारूति नंन आज तुम नहीं सुना पाई हो तो इसका घम मत करो तीन दिन ठेड़ जाओ सारा देश तुमें सुनेगा इसलिए आज मारूति नंन हमारे साथ तो यह मेरे लिए खुशी की बात है कि मैं अपने शब्दों को निभा पाया और हमने मारूति नंन को आज यहां बुलाया तो यह चारों हमारे बीच में उपस्तित हैं आईए एक बार इनके लिए कह देते हैं आईए बारते आगे और मैं मारूति नंन से गुजारिश करूँगा कि वो लक्षमर नेपाली का हाथ पकड़र नेपाली को यहां पे लेगा है तरह जोरदार तालिया प्राम करता हूं आप सबको बहुत अच्छी भगबान किसम पहली बार मैं किसी को इतना सुंदर देख रहा हूं हमारे गाउं में तो यसी संदर पाई ही नहीं जाती क्या सुंदर नाम भई साब सच बता रहा हूं यसी संदर ता होना चाहिए इन्हें देखके तो मुझे चार मिसरे याद आगे के बागों में ना जाना तितलियां परेशान करेंगी आप दोनों भी दाद देना अगर आपके अंदर का कुछ जग जाए तो के बागों में ना जाना के बागों में ना जाना तितलियां परेशान करेंगी बारिश में ना जाना विजलियां परेशान करेंगी लड़के तो बहुत दूर की बात है जनाब देखेंगी जो लड़कियां परेशान करेंगी वाँ, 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 अच्छे सही होता रहा हूँ, नाम भी कितने प्यारे होते हैं क्या सांदार नाम पिंकी, चिंकी, हमारे हैं छोरों के नाम कुछे ही नहीं है इधर चले जाओ, क्या शरीव के नाम है पलक, नजर, रुकसार, हमारे छोरों के नाम देख लो चरन सिंग, बत्तिसी लाग मुझे तरह बेठे आनन दित हो गया, मुझे तो मारूती का आद आ लिया यह तो तलाक ले ने पहुचिए जच के पास बोले जच साब तलाक चाहिए घरवाली से बोले किस बात के लिए बोले मुझे शक है कि ले तुम कैसे प्रूब कर सकते हो कि उसका कहीं चक्कर चल रहा है बाई साब बहुत बारीक बात बता रहा हूं मस्ती में देना बोले तुम कैसे कह सकते हो कि तुमारी पतिनी का कहीं चक्कर चल रहा है बोले हम पहले पुना में रहते थे आजकल दादर में आ गए, लेकिन दूद बाला वही है अले बहुत अच्छे लगए, क्या बात है बहुत बड़ी है मैं तब ही समझ गया था है मस्तिम है आजमी की जीवन में दो काम होते हैं भाई साथ एक शादी के पहले, एक शादी के बाद दो मिट्छे साधी के पहले के भाई समय नयाय प्रियोग लाया हूँ पहली बार आपके बीच और दो मिट्छे साधी के बाद मिज़े मतलब पंति, पंति मतलब लाईन लाईन तो आप लोग समझते होंगे आले श्राइन पढदता हूँ मैं दो मिश्रे शादी के पहले के, दो मिश्रे सादी के बाद, सादी के पहले कैसे लिखता था, पढ़ता हूँ यहां से, के किताबों तक मुहबत का फूल जाना है, अरे बही याद आता है, जिसे फूल जाना है, और शादी के बाद, जब आखे खूल जाती है, तो दो मिश्रे सुनो, किताबों तक महबत का भूल जाना है अरे याद आता है जिसे भूल जाना है बीबी का यही जुमला हमें जीने नहीं देता अरे सोजाओ सुभा बच्चों को स्कूल जाना है बीबी का यही जुमला हमें जीने नहीं देता सो जाओ उस सुभा बच्चों को स्कूल जाना है बस साधी के बाद पर याद आती है साधी की पहले की बात है वो कुछ और हसी होती है सच बता रहा हूं बुटल गुद्गुदी वाली बात आजाएगी आपको कि जिंदगी जी रहे हैं बड़ी बेवसी के साथ सब साधी सुदा लोग समझ जाना बात कि जिंदगी जी रहे हैं बड़ी बेवसी के साथ अरे हम किसी के साथ तो दिल किसी के साथ जिंदगी जी रहे हैं बड़ी बेवसी के साथ हम किसी के साथ तो दिल किसी के साथ वह साधी के पहले की दो बंदी आद आ गई हां से के कॉलेज की सारी लड़किया तो टौपर पर गई कॉलेज की सारी लड़किया तो टौपर पर मर गई हम हो गए सेट हर किसी के साथ ऐखेयर दूहाए दि topics वहाई आजैं आफकत वहाई बहुत बढ़ गया तुम्हार चरित्र पता मतलब इनकोए तुम तबित दूमी एक भिलकुल अलू जैसा है ऐसे फित था बनी रम गणिन While गद्स होते किसी भी सबजी के साथ एड़जस्ट हो जाते हैं ऐसा मत करो, ऐसी हरकते करो, जो है वो भी निकल लेगी इसकी तरफ मत देख, तरह घर की बात कर रहा हूँ और मुझे बहुत बुरा लगा प्रियंका धवले की तारिफ तुम इस तरह से कर दे, बहुत खराब लगा यह हमारे स्टेज है भई, यह हमारा शो है, हमें संस्रिती की बात करते हैं और मेरे होते कोई इनकी और तारिफ कैसे कर सकता है क्योंकि तुम ही हो की कास्त, उनके प्रोडूसर और बड़े मशूर अभिनेता, तीन हमारे साथ है, हर्ष नागर हमारे साथ है, प्रियंका धवले है, और दी अमर उपाध्या है तीन हमारे साथ है, सुना अपने लक्षमन को, कैसा लगा आपको? मज़ा लगा है? अच्छा! क्योंकि हम लोगो इतने जोक्स नहीं मिलते हैं क्या करा दे प्रियंका आपका? मुझे बहुत अच्छा लगा मेरी तारिफ सुनकर थांकू, थांकू सुमाच अमर क्या कहना है तुमारा? बहुत मज़ा आया है लक्षमन भाई का सुनकर बहुछा लगा, आपने बहुत हसाया और बहुत अची तरह से आपने कविता सुनाई, मज़ा आ गया सुनकर खेर, आईए उसको बुलाता हूँ, इस बिचारे का, इसको देखता हूँ मुझे, देविंदर को मैं लगता है, औरतों से उनकी उम्ब बूचो तो उनको खाली उम्ब चिपानी पड़ती है इसको अपना पेट, लड़कियों के नंबर, चेहरा पता नहीं क्या क्या चिपाना पड़ता है लेकिन हाँ, देविंदर वेष्ण आप उमारे पीच में जोड़ना ताल्यव स्वागत करें सेलेज भाई साथ, प्रणाम करता हूँ आपको मैं भी आशरवाद देता हूँ तुमको इतने प्यरे-प्यरे लोग बिठा रखें सामने, बहुत शानदार पड़ी आई में बैठे है। आएं हैं बैठे हैं इनको तो प्रियेंका जी को देख के भी आरीये है भाई आप दो ने आँ अपेलए वेचना है वो सारी प्रियेंका को देख के यार हा रही है हँ तुम य तरिए मंसरू होने के पहले लक्षमान नेपाली भी मेर से रहा था यार देवेंदर मुंबवाइ की कुडियां उन्हें होती है यह बहुत सारी बाते हैं कुमारे मित्र बेठ है मेरे इनको देख कर के मुझे याद आया कुमारे कुमारे इस पंडित का ग्यान लेकर के जाना बहुत अच्छा ग्यान दे रहा हूँ मैं खाली प्लाट दीखे जहां माता पिता को बता दो रजिस्ट्री कराने सारे रिष्टेदार आएंगे वहाँ, वहाँ अच्छे और इस समय जो निकले गया माता पीता भी क्या करें कब जे से चूटा हुआ ही प्लाट पकड़ाएंगे कब जे से चूटा हुआ, वहाँ अच्छे शेलेज बाई साब, मेरे साथ भी हुआ जीवन में, लक्ष्मन बाई सेलेज बाई साब मेरे साथ भी हुआ जीवन में भाबी की बहिं से प्यार करने का मजा ही अलग है तो मैंने लिखा उस समय पे चार पंक्तिय इनको देख करके मेरे को याद आया गुसे में भाबी लाले है, चकरा रही है क्यों तल तल के मुझको सुबह से वो खा रही है क्यों बोली की सेंट लगाया का पहनाने मेरी मुझको बता दे खुश वो तुझसे आ रही है क्यों बहुत बाई बाई लेए लेट, बहुत अच्छे श्चेलेज भाई साब आज कल की लड़किया लड़कों से बहुत आगे मैं देख रहा हूं रोजाना, क्या बदलाव आगे बदल गया है समें चक्र और बदली भारत की नारी उरुष प्रदान देश भारत में मर्दों पर नारी भारी मर्दों पर नारी भारी देश के कानून का उठाए पूरा फाइदा हो भूल गई मर्यादा, भूल गई काइदा पात एक से करेगी, प्यार दूसरे से होगा तीसरे से मिलने का वाईदे पे वाईदा प्रेक फास्टेक से तो लंच दूसरे के साथ टीनर का तीसरे से कर लिया वाईदा चोथा भी फोन पे है पांच बे को दे दी डेड गिप्ट पे मिलेंगे गिप्ट फाइदे पे फाइदा और सुनिये सेलेज भाई साफ चोटे मोटे ते एमपू भी देखते हैं जुहू बीच पे कहीं गार्डन में कहीं भी अपन का छोटे मोटे टेमपू भी प्यार में पड़े हैं देखो पनते जा रहे ट्रक लारी पुरुष प्रदान देश भारत में मर्दों पर नारी भारी मर्दों पर नारी भारी क्या बात है वाच है प्रियंक क्या कहना है मुर्दों पे नारी भारी बात कुछ हजम नहीं हुई अच्छा रेसा क्यों? डिनर, लॉंच, ब्रेकफस्स अब अलग-अलग क्यों ऐसा? यह तो लड़किया जाने मैं तो नहीं जानती यह यह तो भई इसने अपनी पीड़ा रखी है पर देवेंद्र भाई आपने खुद जो है कुड़ता पैना सुबह का डिनर के लिए सूट पैना यह क्या है यह मतलब? यह बाई साब उन्होंने पैना दिया मेरे गोड़िया आखर सच्चा यहाई गई लबह पे हमर आपने तो खेर इतने बरसों तक एक कल्ट शो किया और वो जो करदार है वो लोगों के जहन में बस गया कुछ खास याद उसकी वैसे तो जब हमने शुरू किया तो बहुत ही सारे प्रॉब्लम्स से गुजरे हम शुरूबात में क्योंकि हमारा जो शेडूलर था उसने इतना गर्वड कर दिया था था हमारे शोमे की एक साथ साथ एपिजोड के उसने खोल दिया थे लिए लेकिन जब हमारा शोओ ऑनने था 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 तब हमारे एक एक एपिजोर तेहर नहीं था तो भी उस्ट तो शूट देड देखने पहली बार तब वहाँ पर एक फ्राइडे को एक फ्री एंट्री होती थी तो उस वक्त मैं गल्दी से फ्राइडे को चला गया तो किसी ने मुझे देख लिया होगा पैचान लिया तो मैं सच बया कर रहा हूं आपको की दो मिन्ट में अंदर चला गया इतनी लंबी के बोल रहा हूं बिल्कुल हर एक्टर चाहता है कि लोग उसे इस तरह से शौरत मिले और उपर वाले की दिया है कि या टेलिविजन के मेमरी ती छोटी होती है कि लोग भूल जाते है अज बाई साल बाद भी लोग I think I thank my almighty God and my parents and all my fans definitely yes definitely yes Amar और मैं तुमारी बाद से आई कि लिए यह होना भी चाहिए जना भी लेकिन यह जो एक अच्छी बात यह है जो तुम में मुझे लगती भी है और जितने लोगे हुने में कहना भी चाहता हूं हम तमाम लोग जो शौरतों की इस कष्टी पे सवार है इसे पुझ जहन में नहीं बिठाना चाहिए यह पशीर बदर कहते हैं कि शौरत की बलंदी भी पल भर का तमाशा है जिस शाख पे बैठे हो वो तूट भी सकती है इसलिए बलंदी में यह जो हम अगर जहन में ना बिठाएं तो इससे बेदर कुझ नहीं हो सकता है यह जिस उचाई पे जाते हैं वहां जाने के बाद एक अ पुची इमारत हर घड़ी खत्रे में रहती है और अर हमारे साथ हमारे चार मिटर बैठे मैं डेवेंसर मारृतियन पत्र नंदन है लक्षमान नेपालि और प्रींग कश्रा है और ऑर क्योंकि तुम ही हो कि are kIST हर्श नागर और प्रींग का ध्वले दोने के बैटिए हर्श इस अधरी बना चाहते थे पहले तो बता ही था पर सब जब से डांसिंग शुरू की दब से लगा कि हम ओ यह वारे बतलब काश्व हम आदेखते तुम्हे दांस करते हैं यह भी है इस क्लासिकल अचा यह पेपला है अपकी अपास्ट अप्रियंका है अप्रभाइब आप है कुछ अपर आई ने वा था है एक एँ ए हो हम पुछ कर दो कर दो झाली है कर दो काहिएbn कर रह्याच कर चाहिए कर दो दो क्या आप पाप हैं और इस शैतान लड़के ने मुझे भी बसा दिया मैं नहीं चाहता था यहाना बड़ अप्यूटिफुल अग्रेश्फुल डांसर शी इस क्या बाद अप्यूएंका क्या बाद अप्यूएंका थैंक यू प्रियंका, थैंक यू अप्यूएंका अईये जब ये दोनों नाच रहे थे तो प्रोडूसर अमर उपद्धाय सोच रह था अभी तुम धुन पे नाच लो बच्चों आखर नचाना तो तुम्हें मुझे ही है बड़ अप्यूएं को बलाना चाहता हूं विजर आगवगड कतनी से हमारे बीच में ये प्रेंग का मिश्णा जोर्दा ताली मशारे माँ शायदे को प्रडाम करती हूं सर आपको प्रडाम करती हूं और महिर सरी अम्हें तो महिर नाम से ही जानती हूं जी और हम उनको देखते देखते बड़े हो गए बहुत नहीं सर मैं शुरुआत यहां से करती हूं कि भारती माँ देल तूटने पर इतना दुख नहीं होता जितना कपका हैंडल तूट जाय तो होता भाईया चादर पर चाय गिर जाय ना तो चिम्ता मार मार के चमगादर बना देती है पर फिर भी मा तो मा होती है मा तो मा होती है एक दो हमा को समर्पित करती है ठिठुरे ठिठुरे गाव में शीति लहल बौचार है है क्या बात है वाँ वाँ ठिठुरे ठिठुरे गाव में और माने स्वेटर था बुना, संग बुना था प्यार और कंगा ने अंजन आलता, कंगा ने अंजन आलता, फीका सब स्रिंगार और बिखरा बिखरा रूप है प्रियतम सरहद पार की जव का पोल पर रंग दिया जव का पोल पर रंग दिया ऑफ हम नाम बैटी है सामने, I am प्रियंका जव की का पोल पर रंग दिया प्रिय ने प्रेम गुलार धड़कन द़ड़कन का सके हाल हुआ पेहाल आए, क्या बाद है? और सर, जिसको देखकर हमारी सारी टेंशन अटेंशन में बदल जाए, वो प्रेम है, एक गजल प्रस्तूत करते है लेकि गजल के बारती माह के बारे में बता है, बारती माह के बड़ा कमाल होता है माल लो बेटे से वो पीट रही है बेटे को कि के बात पर, और पीट इठ पीठ चूडी तूडा जाए तो एक राउंड और पीट ये तेरी पेत प्रीट पे दाए प्रहस्दि हर इह हमारा कमाल है एक गजल जनदगी से प्रीत लेकर क्या करुणी जिन्दिगी से प्रीत लेकर क्या करूंगी बिन तुम्हारे जीत लेकर क्या करूंगी क्या बात है जिन्दिगी से प्रीत लेकर क्या करूंगी बिन तुम्हारे जीत लेकर क्या करूंगी पूल मुर जाए सभी मन के चमन के मैं कुलो की रित लेकर क्या करूगे जिन्दिगी से प्रीत लेकर क्या करूगे जिन्दिगी से प्रीत लेकर क्या करूगे बिन तुम्हारे जीत लेकर क्या करूगे प्यार कर बैठी गमों के शोर गुल से मैं मधुर संगीत लेकर क्या करूगे जिन्दिगी से प्रीत लेकर क्या करूगे बिन तुम्हारे जीत लेकर क्या करूगे क्या प्रीत लेकर क्या करूगे इस प्रीत को लेना ही पड़ेगा तुम्हारे आप जो नई कलाकारों के लिए करते हैं मेरे हाथ ठंडे हैं अभी भी और जिस तरीके से आपने मुझे सपोर्ट किया और जिस तरीके से आपने सर्व बहुत बड़ी बात है बहुत अन्वास है शुक्रिया और अम बड़े खुश है कि आम बाप भी बाकि मज में नहीं लोगों के लिए कुछ करें प्रियांका को सुनके आप लोग कैसा लगा मर यह पूरा जो महौल बना हुआ यहां पर ऐसा महौल हमारे डिली शूप में तो नहीं होता लेकिन यह अगर बन जा हमारे मारोज तो शुटिंग करने का मज़ा अलग हो जाए बिलकुल और इतने सर आप डेश के कोने कोने में इतना टैलेंट है हमारे और आप इस मंच पर लाकर उन इतने देश पाजों के सामने लेकर आते हैं इतने कभी है जो सामने आते हैं पुरे देश के सामने और इनके बाद इनका जो करियर आगे बनेगा उनके लिए जो सफलता ही मिलेंगी इतने अच्छे टैलेंट को इतना बड़ा प्लेटफॉर्म देरी है अब मैं क्या करूंगी मजा आगया मजा बहुत अच्छा गाती बस इतने ही तुम्हारा सपना नहीं है कुछ उनका भी सपना साकार हो रहा है मेरा सपना साकार हुने जा रहा है जी अब वो जरनी शुरू हो क्योंकि तुम ही हो क्या बात है वाँ आप लुग सुन रहे थे तो मेरा ध्यान एक सजन की और था योर। तो उद्म्हें बेखे वे थे और ब्हुत गंभीरता से प्रिंगा को पड़ते वे देख रहे थे और सुन रहे थे च्या नाम है आपका सर मेरा नम स्यो मिष्रा प्रियंका को बाकी सब लोग अलग धंग से देख रहे थे आपकी निगहा का मैं अर्थ नहीं समझ पाई आपको कुछ जानते हैं पर देखा क्योंकि जिस जिन्दगी उनकी मैं हो नहीं हुआ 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 क्या बात है मतलब ये आपकी जीवन संगी नहीं है जी मेरी दर अब अब और तुम ऐसे आदमी का साथ होते हुए कहती हुआ ऐसा मनमीत लेके क्या करूंगी नहीं सर एक्सपेरिमेंट पूरे मेरे ही उपर होते है सबसे पैली बार मेरे उपर ही एक्सपेरिमेंट करती है तो मैं मतलब कैसे इथाल एलकोल डालती है अब बहुत जहले इंस आप इतना सपोर्ट कर रहे हैं आप जैरागवगड से यहां तक आए हैं मुंबई तक अपनी पत्नी के साथ उन्हें सपोर्ट करते हैं यह बहुत अच्छी बात है तो मैं आपको बढ़ाई देना चाहता हूँ बहुत बहुत शुक्रिया प्रियंका धवले और हर नागर त अपने बारी का इंतजार कर रहा है और जो सीस वाली बारह राजस्थान से आता है हमारे बीच में । जोड़ना तालियों के साथ अथे तेरे। सवचलस में अभेदि … समय खृँखी आपनी बात अभिव्यक्त करता, तो क्या करता? सोती गाल सं dio में आभभेदियें है? सत्त के ज्रीजी सर्मन difference कि न बल में कम, न कल में कम न बल में कम, न अकल में कम आपानित करते मुझे सदा में एक गदा, में नेक गदा, में जन्तो गदा, में किन्तो गदा बोजन में अलपा हारी हूँ, में पूरा शाका हारी हूँ में त्रण चड़ता, कागज चड़ता, पर पूरा पेट नहीं बरता संतोस वरती धारन करता, मालिक की कृपा अगर हो तो खाता हूँ चारा, यदा कदा, मैं एक गदा, मैं जन तो गदा, मैं जन तो गदा, मैं किन तो गदा मैं महा मुर्ख माना जाता, मैं महा मुर्ख माना जाता, नाला एक से मेरा नाता, मुझको अपमानित करने को माना को गदा कहा जाता क्या बाता या माणों कि तर रज दोल कर दो खान मेरे वंसब और तक्ष प्रजा मेरे अंसब और दक्ष प्रजा मेरे अंसज गोड़ा मेरे कुल में हीरा इसका मैं शौब नहीं करता गोड़ा मेरे कुल में हीरा इसका मैं शौब नहीं करता और मुझको भी रत्न कहा जाए मैं ऐसा लोब नहीं करता गोड़ा मेरे कुल का हीरा इसका मैं शौब नहीं करता मुझको भी रत्न कहा जाए मैं ऐसा लोब नहीं करता मैं काबुल में भी रहता हूँ और इसलिए मैं कहता हूँ कि मैं व्यापक विश्वबंदु नीतिका हूँ पालक मैं व्यापक विश्वबंदु नीतिका हूँ पालक सीतला माई का वाहन हूँ अते हैं उस्ष्टिका संचालक, जीतला माई का वाहन हूं, अते हैं उस्ष्टिका संचालक, दुष्टों को नसू दुलती सें, दुष्टों को गसू दुलती सें, वक्तों के लिए बनू वर्दा, मैं एक गदा, मैं नेक गदा, मैं जन्तु गदा, मैं किल्तु गदा, आहा, आ हुए देखो मारूती बहुत पड़िया यह देखो मारूती बहुत बढ़िया थे 1 कल अधना 개ütfen भी नहीं होता है मैं आधना समझदार होता है एक गधा एक आदमी क्या काम करता था अर मालिक जो बढ़ा पीटता ये वो बढ़ा धरण ये वह निकलता ही नहीं था इतने अत्याचार के बाद भी वहीं ख़डा रहता था तो एक मित्र गधे ने उससे कहा ये गधे मेरे सखा मेरे भ्राता अगर तरह मालिक इतना अत्याचारी है तो भाग क्यों नहीं जाता तो आदी है रहते वह सुनता हूँ कि देख तो सुदर जा निम तो किसी दिन किसी गधे से शादी कर दूँगा तो मैं तो इंतिजार में हूँ, मैं प्रतिक्षा में हूँ, तो यदा-कदा-सदा नहीं होता, गधा कभी गधा नहीं होता, क्या लगा आपको सुनके? भारुती मज़ा आगया, तब गधा इतना काम का आज पता चला, क्या पादे, प्रेंग का आपको क्या कहना है? गदे के बारे में तो काफी अच्छी बाते कही आपने पर आप इतने गंबीर किसमें की इंसान क्यू है? क्यू इतने सिर्याइश रहे है अज दीजिए मुस्कुरा याँ देखो वो कह दीजिए क्या बाद है मारुटी तुमने कमाल कह दिया अमर, प्रियंका और हर्ष आपने इस कारिकर्म में शिरकत जिस महबत के साथ की और बैट के जैसे एंजॉय किया और बिल्कुल दिल से जोड़े रहे तो उसके लिए आपका बहुत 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 शब्र गुजार हूँ और मैं इश्वर से प्रातना करता हूँ क्योंकि तुम ही हो, इस शो बड़ा हिट हो, बड़ा खूबसूरत हो और लोग खूब देखें और आप इसके सेक्ड़ों हजारों एपिसोड करें और किसी दिन हम भी आपके एपिसोड में आये हैं और आके आपसे कहें, क्योंकि तुम ही हो और वो कहना बड़ा ज़रूरी है लेकिन हमें बड़े खुशी है कि हमने चार नए लोगों को बलाया और ये चारों हाँ च्छा गए और इतने बड़े स्टार्स ने आपको सुना इससे बड़ी बात क्या हो सकती है मैं खाब हूँ, खयाल हूँ, शबनम हूँ, रंग हूँ मैं खिल खिलाओंगा मुझे लफजों में बाढ़ दो वाँ भई, वाँ आईए मैं खिलाओंगा मुझे लिए già हुआ, याल हो आईए